गरतंत्र दिवस क्या है और ये क्यूं मनाया जाता है भारत 15 अगस्त 1947 को आजाद हुआ था और 26 जन्वरी 1950 को इसके सम्विधान को आत्मसाथ किया गया जिसके तहट भारत देश को एक लोकतांत्रिक संप्रभू और गरतंत्र देश घुशित किया गया इसलिए हर साल 26 जन्वरी को गरतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाता है गरतंत्र दिवस मनाने की परंपरा किसने शुरू की थी देश के पहले राश्पती डॉक्टर राजेंदर प्रसाद ने 26 जन्वरी 1950 को 21 तोपों की सलामी के साथ धुजा रोहन कर भारत को पून गरतंत गोशित किया था इसके बाद से हर साल इस दिन को गरतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाता है और इस दिन देश भर में राश्ट्रिय अवकाश रहता है भारत ने अपना सम्विधान कब ग्रहन किया भारत राज्यों का एक संग है ये संसदिये परनाली की सरकार वाला गण गणराज्य है ये गणराज्य भारत के संविधान के अनुसार शासित है जिसे संविधान सभा ने 26 नवंबर 1949 को ग्रहन किया था और ये 26 जनवरी 1950 से प्रभाव में आया भारतिय संविधान में पंचवर्षय योजना की अवधालना किस संविधान से ली गई है भारती संव यानि राश्रपती गड़तंत्र दिवस समारों में हिस्सा लेते हैं और राश्ट्रे द्वज भी वही फैराते हैं। जंडा फैराते हैं और राज्य की राजधानियों में मुख्य मंत्री। नई दिल्ली में होने वाली गड़तंत्र दिवस की भव्य परेट की सलामी कौन लेता है। इस परेड में भारतिय सेना अपने नई टैंकों मिसाइलों रडार आधी का प्रदर्शन भी करती है। बीटिंग रिट्रीट नाम का समारो कहा होता है। भारतिय राष्ट्रिय ध्वज आखिर किस ने डिजाइन किया था भारतिय राष्ट्रिय ध्वज को पिंगली वैंकया ने डिजाइन किया था पिंगली ने शुरुआत में जो जंडा डिजाइन किया था वो सिर्फ दो रंगों का था लाल और हरा उन्होंने ये जंडा भारति राष्ट्रिय कॉंग्रिस पार्टी के बेजवाड़ा अधिवेशन में गांदी जी के समक्ष पेश किया था बाद में गांदी जी के सुझाओ पर जंडे में सफेद पट्टी जोड़ी गई आगे चलकर चर्खे की जगा राष्ट्री प्रतीक स्वरूप अशोक चक्र को जग राष्ट्य वीर्ता पुरसकार भारत में हर साल 26 जन्वरी की पूर्व संध्या पर बहादुर बच्चों को दिये जाते हैं। इन पुरसकारों की शुरुवात 1957 से हुई थी, पुरसकार के रूप में एक पदक, प्रमान पत्र और नकद राशी दी जाती है। सभी बच्चो पर डॉक्टर राजेंदर प्रसाद भारत के राष्टपती थे। समिधान लागू होने के बाद डॉक्टर राजेंदर प्रसाद ने वर्तमान संसत भवन के दरबार हॉल में राष्टपती की शपत ली थी और इसके बाद पांच मील लंबे परेड समारों के बाद इरविन स्टीडियम में उन्होंने राश्य ध्वज भैराया था भारती सम्विधान कितने दिनों में तयार किया गया था सम्विधान सभाने लगभग दो साल 11 महीने और 17 दिन में भारत का सम्विधान तयार किया था इस अवधी के दौरान 165 दिनों में 11 सत्र आयोजित किये गए थे